नमस्कार साथियों, मैं doctor Rajni scholars of political science में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आंसर की आने के बाद से आप सभी के बहुत से सवाल थे कि इंटरव्यू की प्रक्रिया कैसी होती है, इसके लिए तैयारी कैसे करें, कौन से टॉपिक्स पढ़ाएँ, नौकरी पेशा अभ्यर्थी कैसे तैयारी करें। तो ऐसे ही कुछ सवालों को यहाँ पे एड्रेस करने की कोशिश मैंने की है कि हम इनको कवर कर पाएँ। और आ, मैं इतनी ज्ञानवान नहीं हूँ, लेकिन बस मैं अपना अनुभव आपके साथ साझा कर पाऊँगी। यह हमारी इंटरव्यू सीरीज़ है जिसका आज पहला भाग या पहली वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यह सभी विषयों के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए काम आ सकती हैं। विशेष रूप से पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने तीनों पेपर में करीब नब्बे अंक अर्जित किए हैं, करीब नब्बे का मतलब है कि आपके एटी फाइव भी हो सकते हैं। तो आप ऐसे नहीं सोचिए कि एटी फाइव है तो फिर वो नाइन्टी के रेंज में नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। नब्बे के करीब जो भी है, मेरा अनुमान है कि आप उस इंटरव्यू के लिए तैयारी कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंटरव्यू प्रोसेस की। जो साथी आ, कुछ इंटरव्यू प्रक्रियाओं में भाग ले चुके हैं उनके लिए यह प्रक्रिया बड़ी ही जानी पहचानी सी है, फैमिलियर सी है, तो उन्हें विशेष इस संबंध में समस्या नहीं है। लेकिन जो नए एस्पिरेंट्स हैं, जो पहली दफ़े आरपीएससी की परीक्षा दे रहे हैं या किसी भी पब्लिक कमीशन की परीक्षा दे रहे हैं, उनको इसकी प्रक्रिया के बारे में जानना जानने का उनमें उत्साह है और जानना चाहते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपकी आंसर की आ चुकी है। आंसर की के बाद हम अब हम परिणामों की जो है वह इंतज़ार कर रहे हैं। ये प्रोविजनल आपका रिजल्ट रहेगा। इस प्रोविजनल रिजल्ट जो है उसमें केवल जो कैंडिडेट्स इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई करेंगे उनके रोल नंबर होंगे और एक प्रोविजनल कट ऑफ होगी। इसमें आपका नाम वगैरह कुछ मेंशन होने वाला नहीं है, केवल एग्जाई रोल नंबर आ जाएंगे कि कितने व्यक्तियों ने या कितने अभ्यर्थियों ने इंटरव्यू मतलब नेक्स्ट स्टेप के लिए, नेक्स्ट चरण के लिए उन्होंने क्वालिफाई किया है। और इसके साथ ही जैसे ही प्रोविजनल रिजल्ट आते हैं, करीब सप्ताह भर का समय जहाँ तक मैं अनुमान लगा पा रही हूँ, आपको दिया जाता है एक डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए। यह डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म जो है वह आरपीएससी की वेबसाइट पर ही अवेलेबल है। जो पहले साक्षात्कारों में बैठ चुके हैं, साक्षात्कार दे चुके हैं, वो इससे फैमिलियर हैं। लेकिन जो अभ्यर्थी नए हैं, उन जब आपके रिजल्ट्स आना शुरू होंगे तो मैं अपना डीएफ जो है वह आपके साथ शेयर कर दूंगी, ताकि आप किसी तरह की ऊहापोह या भ्रम में नहीं रहें। अगला चरण इसका रहता है, अब देखिए प्रोविजनल रिजल्ट आ चुके हैं, आप लोग इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं, डीएएफ भी आप भेज चुके हैं। अब गेंद जो है वह आरपीएससी के पाले में है कि वह कब साक्षात्कार करवाती है। लेकिन जिस हिसाब से मान के चल रहे हैं, सरकार नियुक्तियां देने के लिए आ, काम कर रही है। हम मान सकते हैं कि करीब सितंबर तक आपके परिणाम आ सकते हैं। सितंबर तक परिणाम, साक्षात्कार नहीं। सितंबर के लिए केवल आपका प्रोविजनल रिजल्ट आने का अनुमान मैं लगा पा रही हूँ, कम ज़्यादा हो सकता है। यह बिल्कुल अंतिम सत्य नहीं है, ना अंतिम तथ्य है। तो ठीक है, आपके रिज़ल्ट आ गए, प्रोविजनल रिज़ल्ट आ गए, मान लीजिए सितंबर में प्रोविजनल रिज़ल्ट आ जाते हैं, तो उसके लिए, उसके बाद भी मैं मान के चल रही हूँ कि करीब तीन महीने और आपके लग सकते हैं, तीन से चार महीने आपके और लग सकते हैं इंटरव्यू होने में, क्योंकि बड़ी भर्ती है, न भूतो न भविष्यति, ऐसी भर्ती आई नहीं है और संभावना भी नहीं लगती कि इतनी बड़ी भर्तियाँ जो हैं कॉलेज एजुकेशन में लेक्चरशिप के लिए आएंगी, तो बहुत बड़ी भर्ती है, इसलिए बहुत सारे कैंडिडेट्स होंगे जिनका इंटरव्यू कराना है। आरपीएससी में मेंबर कुल पाँच हैं, तो मुझे लगता है कि इंटरव्यू की डेट्स आपकी जो है वह थोड़ी लेट आएंगी। आप मान के चलें यह आएगी करीब दिसंबर तक, ये मैं अनुमान लगा पा रही हूँ। अब ये भी हो गया, इंटरव्यू की डेट्स भी मान लीजिए आपकी आ गई, तो इंटरव्यू की डेट्स कब आएंगी, तो करीब देखिए इंटरव्यू का जो पहला दिन होता है, इंटरव्यू बहुत दिनों तक चलते हैं, है ना, जितने अभ्यर्थियों की संख्या होती है उसके हिसाब से उतने दिनों तक इंटरव्यू आपके चल सकते हैं। तो आ, करीब मान के चले आप कि अगर आपके इंटरव्यू की डेट्स जो है तीन महीने के बाद आती हैं, तो उसके दस दिन के पहले, जिस दिन आपका पहला इंटरव्यू शुरू होने वाला होगा उसके दस दिन पहले करीब जो है आपको सूचना दी जाएगी कि दिनांक इस तारीख से इस तारीख तक पॉलिटिकल साइंस के इंटरव्यूज़ जो हैं वह होने वाले हैं। 2016 के जो इंटरव्यू थे, मतलब जो 18 में इंटरव्यू हुए थे, एग्जाम 16 में हुआ था, वो वाले इंटरव्यू तो दो चरणों में हुए थे, लेकिन हमारा वाला इंटरव्यू जो था वो तो 4 जुलाई से लेके 21 जुलाई तक चला था, तो वो एक ही चरण में हो गए थे। तो आपका आरपीएससी कैसा अपनी सुविधा अनुसार पैटर्न अपनाती है वो आरपीएससी के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, इंटरव्यू जिस दिन आपकी डेट्स डिक्लेयर होंगी, इंटरव्यू शुरू होने के पाँच दिन पहले करीब जो है वह आपके इंटरव्यू लेटर आपके पास आएंगे, जिसमें आपको दे रखा होगा कि आपका बैच कौन सा होगा और आपकी डेट कौन सी होगी। दो बैचेस में इंटरव्यू चलते हैं, एक तो सुबह नौ बजे वाला बैच होता है, एक होता है दो बजे वाला बैच। दो बैचेस होते हैं और दोनों ही बैचेस में आप मान के चलें कि अगर पांच लोगों का बोर्ड है और पांचों के पांचों ही इंटरव्यू में संलग्न हैं, तो सातों पंजे पैंतीस, करीब सात सात या आठ आठ एक बैच के लिए अलॉट किए जाते हैं, तो पैंतीस पैंतीस सत्तर, तो कुल मिला के सत्तर लोगों का इंटरव्यू एक दिन अनुमानित रूप से हो सकता है अगर पांच लोगों का बोर्ड रहता है तो। उस हिसाब से मैं ये इसलिए बता रही हूँ ताकि आपके रिजल्ट्स जो है प्रोविजनली कितने कैंडिडेट्स क्वालिफाई करते हैं और उसके हिसाब से आप अनुमान लगा पाएंगे कि आपके इंटरव्यू कितने दिनों तक चलेंगे। जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उस दिन, वैसे इंटरव्यू आरपीएससी अजमेर में ही होते हैं और कहीं नहीं होंगे। उस दिन आप जाएंगे, आपका इंटरव्यू लेटर दिखाएंगे, उस हिसाब से आपको जो है वह अपने ग्रुप्स अलॉट करेंगे। ग्रुप अलॉट होने के बाद आपको बाकायदा आपका नंबर अलॉट होगा कि आपका पहला नंबर है या अंतिम नंबर है। तो ये अलॉट होने के बाद आपको नंबर वाइज जो है सीरियल वाइज डी ए एफ से आपके जो आ, आ, मूल दस्तावेज हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, वो वेरीफाई होंगे। डी एफ जब भी भरें उसको कोशिश करें दो कॉपीज़ में भरने की, एक आपके पास रहेगी, एक वहाँ जा सकती है। डी एफ में जो भी आप मेंशन करेंगे उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं होता है तो वो वैलिड नहीं कहलाएगा। डी एफ वगैरह की जो दस्तावेज सत्यापन हो जाता है उसके बाद आपके इंटरव्यू के लिए आप इंतज़ार करें कि आपका बारी कब आती है और फिर आप इंटरव्यू के लिए प्रस्थान करते हैं। या किसी कैंडिडेट ने ये भी सवाल पूछा था कि नेट कब तक होनी चाहिए। तो नेट जिस दिन आपके इंटरव्यू का पहला दिन है ना, पहले आपका इंटरव्यू मान लो जैसे हमारे इंटरव्यूज हुए थे चार जुलाई से लेके इक्कीस जुलाई तक, मान लीजिए कि मेरा इंटरव्यू बीस तारीख को है, तो क्या मुझे बीस तारीख को नेट चाहिए होगा? नहीं, मुझे इंटरव्यू चाहिए होगा चार जुलाई से। मतलब जिस दिन आपके इंटरव्यू शुरू हो रहे हैं, स्पेसिफिक आपके सब्जेक्ट के, सभी सब्जेक्ट के नहीं, आप जिस सब्जेक्ट में अपीयर हो रहे हैं उसी सब्जेक्ट में जिस दिन आपके इंटरव्यू शुरू हो रहे हैं उसी दिन आपके लिए नेट, मतलब जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है आपका मास्टर्स डिग्री आपकी कंप्लीट होनी चाहिए और आपका नेट आपके पास होना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए इंटरव्यू जिस दिन आपके सब्जेक्ट के शुरू होते हैं उस दिन। अब देखिए पैनल में कितने लोग होते हैं, तो पैनल में एक तो आरपीएससी मेंबर होता है जो कि मेंबर सेक्रेटरी होता है, और फिर दो होते हैं मेंबर एक्सपर्ट्स, और तीन लोगों का पैनल जो है कुल मिला के यह होता है। ये सारी बातें शॉर्ट में मैंने आपको बता दी क्योंकि अब सामान्य सी बात है, ये हमारी चर्चा का विषय नहीं है। चर्चा का विषय हमारा यह है कि इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। देखिए सबसे पहले तो ज़रूरी हमारे यह लिए यह है कि अब हम नोट्स पढ़ने को छोड़ें, क्योंकि नोट्स भले हमारी तैयारी के लिए उन्होंने कितना ही योगदान दिया है, लेकिन आप दूसरों को जब बताते हैं, एक पैनल को जब आप बताते हैं कि आपने केवल और केवल नोट्स से, कोचिंग की गाइड से तैयारी की है, तो कहीं ना कहीं नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसलिए आप जो है वह बुक्स पढ़ना शुरू करें। आपकी बुक टेक्स्ट बुक भी हो सकती है और रेफरेंस बुक भी हो सकती है। केवल रेफरेंस बुक पढ़ने के चक्कर में आपको लगेगा कि नहीं रेफरेंस बुक को ही अच्छा माना जाता है, तो आप यहाँ गलत भी हो सकते हैं। आप टेक्स्ट भी पढ़ें। देखिए जिससे अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, किताब होनी चाहिए। अब टेक्स्ट हो या रेफरेंस हो, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी अगर अंडरस्टैंडिंग उनको अच्छी लगी, आपका नॉलेज अच्छा लगा, तो फिर आप कोई भी बुक पढ़ें पढ़ें या बताएँ, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। बस नोट्स ना बताएँ, गाइड ना बताएँ, पहली बात। दूसरा ये है कि अपनी कमियों को आप पहचानें। अभी आपके पास मोटे मोटे रूप से मान के चलें कि छः महीने आपके पास हैं, आप अपनी कमियों को पहचानें। अगर आप आई कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं तो ग्लास में देख के अपने पेरेंट्स, फैमिली मेंबर, दोस्तों सबसे आई कांटेक्ट करके बात करने की कोशिश करें। मेरी कमी ये थी कि मैं टॉपिक एक्सप्लेन करते टाइम या कुछ भी बात करते समय, विशेष रूप से पढ़ाते समय जो है या उत्तर करते समय, मैं समय और शब्द सीमा दोनों का ख्याल नहीं रख पाती थी। ये मेरी कमी थी और मुझे मालूम थी। मुझे मालूम थी, इसका मतलब ये नहीं कि और लोगों को मालूम नहीं थी। और लोगों के शुरू से आदत ही बनी हुई थी कि शुरू से ही लोगों के कमेंट यही सुनने को मिलते थे कि तुम बोलती मतलब बोलती ज़्यादा हो, शब्द सीमा का ख्याल नहीं रहता है और समय सीमा का ख्याल भी नहीं रहता है। तो मालूम तो थी। तो इस कमी को मैंने इस रूप में कम करने की कोशिश की कि मैंने लिख लिख के पढ़ना शुरू किया और लिख लिख के ऐसे पढ़ा कि एक या डेढ़ लाइन से ज़्यादा या दो लाइन से ज़्यादा मेरा उत्तर होना ही नहीं चाहिए। इस सीमा में मैंने अपने आप को बांधने का प्रयास किया। तो आप भी अपनी कमियों को पहचानें और अपने आप को किन्हीं ना किन्हीं सीमाओं में बांधें। और रही बात ऐसे पढ़ने की कि कैसे पढ़ें, तो मेरा मानना है कि बिंदुवार नोट्स बनाना जो है वह आपके लिए सार्थक हो सकता है। देखिए, आप सब इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई किए हैं, करने वाले हैं, नो डाउट आप नॉलेजेबल हैं, लेकिन हमें सारी चीज़ें फिंगर टिप्स पे याद नहीं होती हैं अनटिल एंड अनलेस हम उनको खुद बिंदुवार बना के रटते नहीं हैं। जस्ट एन एग्जाम्पल, गांधी और अंबेडकर के बीच में अगर आपसे पूछ लिया कि दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या क्या थे और समानताएं क्या क्या थीं, आपको बेसिक चीज़ें मालूम होगी। अगर आपसे पूछ लें कि दोनों के बीच में पांच समानताएं, पांच डिफरेंसेस बताओ, आप एक दो तीन बता देंगे, फिर चौथे और पांचवें में सोचने बैठ जाएंगे। उनके बीच में असमानताएं समानताओं में भी एक दो तीन बता देंगे, वह चौथे और पांचवें में आप सोचने बैठ जाएंगे। तो सोचने का समय वहाँ होता नहीं है, वो सोचने का स्थान नहीं है, वह अपनी प्रतिभा, अपनी क्षमताओं को दिखाने का स्थान है, आपकी मेहनत को दिखाने का स्थान है। तो आप उसको सोचने के लिए नहीं छोड़ें कि हम वहीं जाके सोच के बता देंगे ना। तो परिश्रम करें, परिश्रम का परिणाम वास्तव में बहुत अच्छा आएगा। और इसके लिए आप यूँ कर सकते हैं, आप सारणी बना सकते हैं। Just an example, Gandhi Ambedkar, Gandhi Nehru, समानताएं और अंतर, प्लेटो और अरस्तु, प्लेटो की शिक्षा, अरस्तु की शिक्षा, प्लेटो की दास प्रथा, अरस्तु की दास प्रथा। ये काम मैंने किए हैं। मैं ऐसा कुछ आपको आदर्शवादी बातें नहीं बताऊंगी जो मैंने खुद नहीं की हूँ, है ना। प्लेटो के संपत्ति संबंधी विचार, अरस्तु के संपत्ति संबंधी विचार, प्लेटो के कानून संबंधी विचार, अरस्तु के कानून संबंधी विचार, मिल और बेंथम दोनों के बीच में समानताएँ और अंतर। इसके अलावा आप पढ़ सकते हैं मनु और कौटिल्य के बीच में समानताएँ और अंतर। तो बहुत सारे टॉपिक्स हमारे सामने हैं जिनको आप कंपैरेटिव स्टडी करके आप एक सारणी बना सकते हैं। यह संभव है कि सारणी में जो आपने पढ़ी हैं चीज़ें, उनमें से एक भी सवाल ना आए, बिल्कुल संभव है। लेकिन आप सारणी बना के अपने आप को शब्द और समय सीमा में बाँध के इन छः महीनों में इस तरह से मज जाएँगे कि इन छः महीनों के बाद आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि अगर आपके सामने कोई सडन क्वेश्चन आ गया जो आपने टेबुलाइज नहीं किया हो, आपका दिमाग उस तरीके से, जैसे प्रोग्रामिंग, तो आपके दिमाग में क्या प्रोग्रामिंग हो गई हो गई कि मुझे शब्दों का चयन बेहतर करना है, उसी हिसाब से मुझे शब्द जमाने हैं और इतनी ही मेरी समय सीमा और शब्द सीमा रहेगी। आप अंतर महसूस करेंगे ये इतना परिश्रम करने के बाद। खैर आगे बढ़ते हैं। मेरा कुल मिला के इतना सी है कि आप जितनी अधिक संभावित मेहनत हो सकती है करें। आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं, बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं, तो भी मेहनत करें। देखिए बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं, इंटरव्यू में बहुत अच्छे नंबर आएँगे, दोनों बातें बहुत अच्छी होंगी, रैंक भी बहुत अच्छी आएगी। आपके कम नंबर आ रहे हैं, इंटरव्यू में अच्छे नंबर लाने हैं, इसलिए भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, सिलेक्शन होगा। तो दोनों ही कंडीशंस में आपके बहुत अच्छे नंबर हैं तो भी और आपके नंबर थोड़े से कम हैं तो भी आपको पूरा परिश्रम करना होगा और लिख लिख के परिश्रम करना होगा। दूसरा है कि अखबार आप नियमित रूप से पढ़ें और जैसा कि मैंने कहा कि बिंदुवार सारणियाँ बनाएँ, नोट्स बनाएँ, तो आप अखबारों में जो प्रमुख खबरें होती हैं उनको भी आप एक पैसेज में समराइज़ कर लें। जैसे यूएसए का अबॉर्शन लॉ, अब देखिए यूएसए में चुनाव होने हैं और आपके इंटरव्यू के करीब ही चुनाव होंगे, इस बात को भी आप समझ के रख लें। तो यूएसए के चुनाव आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। उनका मैनिफेस्टो क्या है, कैंडिडेट्स का बैकग्राउंड क्या है, आपके लिए निश्चित रूप से वो पूछा जाएगा। खबरों को एक पैसेज में समराइज़ करें, उनके मुद्दे कौन-कौन से हैं। अब मुद्दे कौन-कौन से हैं मतलब कि अमेरिका में जितने मुद्दे चल रहे हैं, एक बार की तो आपको उनको नोट डाउन करना ही पड़ेगा। इसके अलावा हम चर्चा करें करंट अफेयर्स के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो करंट अफेयर्स के लिए देखिए स्टडी I Q एक चैनल है जहाँ पे आपको I R के करंट इवेंट्स भी मिल जाएँगे और नेशनल न्यूज़ भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ये मैं आपको इसीलिए रेफ़र कर रही हूँ क्योंकि ये दोनों शॉर्ट एंड स्वीट, सीधी बात, नो बकवास, फैक्ट्स बहुत अच्छे हैं। प्रशांत धवन का मुझे नहीं ध्यान है कि मैंने कोई भी इनका वीडियो देखा हो। रेयर बात अलग हो सकती है, लेकिन कोई वीडियो मैंने इनका नहीं देखा है जो पंद्रह मिनट्स का हो। मतलब पंद्रह मिनट से भी कम समय में यह आपको बहुत अच्छा एक फैक्चुअल कैप्सूल आपको आईआर का दे देते हैं। तो बहुत बढ़िया बात है कि आपको पंद्रह मिनट में बहुत अच्छे फैक्ट मिल रहे हैं। आप रेगुलरली इनको फॉलो करें। इसके बाद आईआर और इंटरनेशनल सॉरी नेशनल न्यूज़ के लिए अंकित अग्रवाल, वो भी स्टडी आईक्यू पर ही हैं, एक बार अच्छे से नोट कर लें, है ना। अंकित अग्रवाल स्टडी आईक्यू पर हैं, उनको मैं अंकित अवस्थी की बात नहीं कर रही हूँ, अंकित अग्रवाल की बात करूँ, स्टडी आईक्यू पर है। ये भी शॉर्ट वीडियोज़ ही रहती है कंपैरेटिवली इनकी, और फैक्ट्स का कलेक्शन भी बहुत अच्छा होता है, और समय सीमा जो है उसको ध्यान में रखते हुए मुझे ये दोनों थोड़े मैं पसंद करती हूँ, इसीलिए मैं आपको इसको रेफ़र भी कर सकती हूँ। दूसरा है बीबीसी। अगर आपको बिल्कुल क्विक न्यूज़ चाहिए तो आप बीबीसी का मोबाइल ऐप जो है वह भी आप ले सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यमों में उपलब्ध है। कोई भी खबर होगी तुरंत आपके पास आ जाएगी, और एक दिन में करीब 20 से 20 खबरें होती हैं बीबीसी की, वन लाइनर न्यूज़ आपकी स्क्रीन पर पॉपअप हो जाएगा, वो एक लाइन की न्यूज़ है। अगर आपको अच्छी लगती है कि अपने काम की है तो उसको आप डिटेल में पढ़ना चाहें तो पढ़ें, अगर आपकी रुचि नहीं है कि नहीं इतने काम की नहीं है अपनी, तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। मतलब आप अगर मान लीजिए कि अखबार की कुछ खबरें मिस भी कर रहे हैं तो आपको बीबीसी वहाँ पे नोटिफिकेशन के थ्रू आपको इन्फॉर्म कर देगा। आ, जैसा कि हम लोगों ने अपने थंबनेल में बताया था कि जो इन सर्विस एस्पिरेंट्स हैं, नौकरी पेशा लोग हैं, वो इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। आ, पहली बात तो जहाँ चाहो वहाँ रहा, ऐसे भी एस्पिरेंट्स देखे हैं बहुत अच्छे नंबरों के साथ इंटरव्यू में भी बहुत अच्छा स्कोर किया है, ऐसे एस्पिरेंट्स मैंने देखे हैं। और आ, उन लोगों ने केवल दो से तीन दिन की छुट्टी ली थी जहाँ तक मुझे मालूम है। तो आप सब कुछ संभव है, सब कुछ कर सकते हैं। छः महीने हमारे पास, छः महीने में यहाँ से वहाँ धरती हो सकती है, है ना। तो आप आ, कोशिश करें। और कैसे कर सकते हैं, देखिए आईआर जो है बेसिक्स आपके क्लियर हैं, आप सबके क्लियर हैं बेसिक्स। अब आपको आईआर से अगर अपडेट रहना है, प्रशांत धवन स्टडी आईक्यू आप ऑफिस में ईयरबड्स लगा के सुन सकते हैं। नेशनल न्यूज़ ये भी आप सुन सकते हैं। देखिए जितना नॉलेज गेन करेंगे उतना कॉन्फिडेंट फील करेंगे आप, इसलिए इनको रेगुलरली फॉलो करेंगे ना, चिंता नहीं रहेगी कि मैंने करंट अफेयर्स नहीं पढ़े। दूसरा बीबीसी का मोबाइल न्यूज़ ऐप है। अब देखिए इसमें एक अच्छी बात है कि बीबीसी अपना पॉडकास्ट भी करता है, लगभग आधे पौन घंटे का बीबीसी का पॉडकास्ट होता है डेली का, आप चाहें तो उसे सुन भी सकते हैं अगर आपको आवश्यकता है तो। सर्विस इन सर्विस लोगों की बात यहाँ मैं कर रही हूँ। इसके अलावा राजनीति विज्ञान के जो विषय हैं, टॉपिक्स हैं, उन्हें शॉर्ट में आपको समझना है तो ए के वर्मा सर का शोधार्थी करके एक यूट्यूब चैनल है, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत कंटेम्प्रेरी टॉपिक्स जो एक ग्रामीण बैकग्राउंड के एस्पिरेंट जो हैं वो बहुत कम पढ़ पाते हैं। मैं खुद भी आ, कुछ ऐसे टॉपिक्स थे जिनमें अंडरस्टैंडिंग मेरी नहीं थी, उन्हें मैंने ए के वर्मा सर के शोधार्थी चैनल से ही अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप किया है। तो इनके हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। इंग्लिश में कंपैरेटिवली इन्होंने बहुत कम वीडियो डाली है, हिंदी में बहुत अच्छा कलेक्शन इनके पास है। फ्री ऑफ कॉस्ट इनका न्यूज़ जो है चैनल है, यूट्यूब चैनल है, वह अवेलेबल है। तो आप शोधार्थी को देख सकते हैं। दस दस मिनट की कुल वीडियो होती हैं, इनके लंबे लंबे लेक्चर्स इतने होते नहीं हैं। अब देखिए हमारा, हम क्योंकि अब वो शॉर्ट्स वाले लोग हो गए हैं, है ना, जो बिल्कुल छोटी छोटी वीडियोस को ज़्यादा पसंद करते हैं, इसीलिए इस चीज़ को पहचानते हुए ए के वर्मा सर ने भी करीब दस दस बारह बारह मिनट के जो हैं काफ़ी सारे वीडियोस डाल रखे हैं, तो आप उन्हें देख सकते हैं। फिर है आप नौकरी पेशा हैं, अखबार तो जहाँ भी जाते हैं वहाँ आपको मिलता ही होगा, तो उस अखबार को अच्छे से पढ़ें। और यह ज़रूरी नहीं है कि आप इंग्लिश न्यूज़पेपर ही पढ़ें। कई जो इंटरव्यू के लिए गाइड करते हैं वो ये कहते हैं कि एक इंग्लिश न्यूज़पेपर शुरू कर दो। इंग्लिश न्यूज़पेपर शुरू करने का मतलब है अगर हम हिंदी माध्यम के तो इंग्लिश हमारे विशेष जो है वह हम उससे फेमिलियर नहीं हो पाएंगे, इसलिए आप अगर संभव हो तो इंग्लिश न्यूज़पेपर को स्किप कर सकते हो। आप एक अच्छा अखबार कोई भी पढ़ें, किसी भी मीडियम का, जिस मीडियम के आप हों। राजस्थान से बाहर के जो लोग हैं उनको ज़रूर मैं ये सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप राजस्थान का एक न्यूज़पेपर ज़रूर पकड़ें, क्योंकि द हिंदू वगैरह जो न्यूज़पेपर हैं वह स्टेट्स में राजस्थान की केवल दो तीन, दो तीन भी क्या एक दो प्रमुख खबरें ही कवर कर पाते हैं। इसलिए आपको ज़रूरी है कि आप राजस्थान के करंट इवेंट्स जो हैं उससे भी आप अपडेट रहें। इसके लिए एक ना एक राजस्थान का अखबार आउट ऑफ जो स्टेट हमारे एस्पिरेंट्स हैं वो इसको ले सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें जो थी, देखिए ये करंट अफेयर्स और क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है, यह विशेष रूप से मैंने मेंशन की हैं नौकरी पेशा लोगों के लिए जो अधिक समय नहीं निकाल पा रहे हैं। लेकिन हाँ, आप, आपके अभी तक जो पढ़े हुए नोट्स हैं इनको आप एक बार देख सकते हैं। आप अगर टेक्स्ट बुक कम भी पढ़ें तो आपके पास एक रीज़न है कि क्योंकि आप नौकरी पेशा हैं इसलिए आप ज़्यादा पुस्तकें नहीं पढ़ पाएँ, तो अपने अपने विषय की एक एक पुस्तक तो एटलीस्ट आप पढ़ सकते हैं। तो कोशिश करें एटलीस्ट एक पुस्तक पढ़ने की, क्योंकि हमारे पास छः महीने हैं। छः महीने हैं का मतलब ये है कि अगर आप पंद्रह दिन में एक पुस्तक पढ़ते तो छः महीने में आप बारह किताबें पढ़ सकते हैं। मोर देन एनफ है बारह किताबें, हाँ, पढ़ें आप इसे। दूसरा है इंटरव्यू में टॉपिक क्या पढ़ाएं, ये बहुत लोगों का सवाल ये आ रहा है और मुझसे भी पूछा गया है कि मैंने क्या पढ़ा है। मैंने जॉन स्टुअर्ट मिल की स्वतंत्रता पढ़ाई। आप अपने इंटरव्यू टॉपिक के बारे में बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हूँ और अभी इसके बारे में सोचने की आवश्यकता भी नहीं है वैसे, क्योंकि अभी आप कितना ही कुछ भी तय कर लें, इंटरव्यू के आते आते सब कुछ चेंज हो जाएगा, आपकी मनस्थिति चेंज होगी, आपके टॉपिक्स चेंज होंगे। इसलिए इस विषय पर अभी चर्चा नहीं करें, आप केवल पढ़ें। जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ज़्यादा स्वयं की इंटरेस्ट को पहचान पाएँगे। मैंने जॉन स्टुअर्ट मिल पढ़ाया था, आप भी भविष्य में अगर किसी टॉपिक का चयन करने वाले हैं तो कोई ऐसा टॉपिक लें जिससे आप दो से तीन मिनट में समराइज़ कर पाएँ। बड़े बड़े भाषण या बड़ा लेंदी टॉपिक चूज़ करना जिसकी केवल भूमिका बनाने में ही हमको चार पाँच मिनट लगते हों, ऐसा टॉपिक मत लीजिए। इसके साथ ही कुछ ऐसा टॉपिक मतलब टॉपिक बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के लिया जाता है, ड्यूरेशन उसके दो से तीन मिनट होनी चाहिए। उसमें आप कुछ ब्लैक बोर्ड पे नोट डाउन भी कर सकें, ऐसा कुछ फ्लो चार्ट वगैरह भी बन सके, ऐसा टॉपिक लेना चाहिए। और टॉपिक कोई कॉमन सा लो, कॉमन सा इन द सेंस कि आप स्वयं को नॉलेजेबल दिखाने के चक्कर में कहीं ऐसा टॉपिक नहीं चूज़ कर लें जिसमें कि आप बाद में खुद ही फंस जाएँ। इसलिए टॉपिक ईजी भी होगा तो भी चलेगा, कोई आपको कहने वाला नहीं कितना ईजी टॉपिक पढ़ा रहा है। मैंने जॉन स्टुअर्ट मिल की स्वतंत्रता पढ़ाई है जो अपन थर्ड ईयर में और एमए में पढ़ते हैं, कोई इसका नकारात्मक प्रभाव नहीं रहा। दूसरा ये है कि अपनी लोकेलिटी को आप अच्छे से पढ़ें और राजस्थान जीके के प्रमुख बिंदुओं को देख लें। जो हमारे एस्पिरेंट्स आउट ऑफ स्टेट हैं वो अपनी लोकेलिटी को भी देखें, उनके लिए थोड़ा मुश्किल है कि वो खुद की लोकेलिटी जो भी स्टेट के हैं वो वो अपनी लोकेलिटी भी देखें और राजस्थान जीके के प्रमुख बिंदु भी देखें। देखिए राजस्थान जीके जो आउट ऑफ स्टेट के लोग हैं वो थोड़ा कम ज़्यादा भी हो गए तो चलेगा, लेकिन उनकी खुद की लोकेलिटी से संबंधित जो सवाल होते हैं वह आपके लिए आपको ज़रूर तैयार करने चाहिए, उनके बारे में आपका नॉलेज जो है वो अच्छा होना चाहिए। अगला है राजस्थान के करंट इवेंट्स जो है उसके लिए मूमल और क्रोनोलॉजी पढ़ी जा सकती है। वैसे आप अखबार पढ़ रहे हैं, आपको ऐसा सच आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन दिल है कि मानता नहीं, आपका भी दिल कहेगा नहीं नहीं कुछ ना कमी कमी नहीं रह जाए, कमी नहीं रह जाए, तो आप मूमल और क्रोनोलॉजी जो कि द्वैमासिक और मासिक पत्रिका आती है, एक दो पन्ने होते हैं उसमें राजस्थान के करंट इवेंट्स के और नेशनल इवेंट्स के, तो उसके लिए जो है आप इन दोनों को कंसिडर कर सकते हैं। तो गुड बाय एंड शुभम भवतु।